नमस्कार, आप सभी का MBN Network पे बहुत स्वागत है। arvindkejriwal के बाहर ना आने देने के लिए ED ने अपना प्लान-B तैयार कर लिया है। आज इसी पे बात करते हैं क्योंकि arvindkejriwal, दिल्ली के सीएम arvindkejriwal तिहाड़ से बाहर आने के लिए बहुत फड़फड़ा रहे हैं और थोड़ा-सा संकेत Supreme Court ने भी दिया है कि चुनाव को देखते हुए उन्हें जमानत दी जा सकती है। लेकिन किंतु परंतु ये बहुत अड़ंगे लगा रहे हैं। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने 23 अप्रैल को Kejriwal की न्यायिक हिरासत 7 मई तक बढ़ाई थी और उसके बाद फिर 1 अप्रैल से वो, अ, तिहाड़ जेल में बंद है ही, आपको पता ही है। और ED की गिरफ्तारी से बचने के लिए Kejriwal ने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, लेकिन उच्च न्यायालय ने उनकी याचिका खारिज कर दी थी। इसके बाद दिल्ली के सीएम ने Supreme Court का रुख किया था। Supreme Court ने ED से पूछा, अगर aapmiparty मामले में मुख्य आरोपी हैं तो जब तक पार्टी के खिलाफ न्यायिक कार्रवाई नहीं शुरू होती तो क्या arvindkejriwal के खिलाफ कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं? सीएम Kejriwal की याचिका पर कोर्ट ने ये भी कहा कि अगर सुनवाई में अधिक समय लगता है तो हम Kejriwal को अंतरिम जमानत के लिए विचार कर सकते हैं, क्योंकि दिल्ली में लोकसभा चुनाव नजदीक है और Kejriwal की याचिका पर आज मंगलवार को जो सुनवाई होनी थी वो पूरी हो चुकी है। इससे पहले काफी दिलचस्प दलीलें भी होती हैं। मैं आपको थोड़ा वो भी समझाती हूँ कि किस तरीके की बातचीत होती है। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने ED की ओर से पेश अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू से कहा कि गिरफ्तारी के खिलाफ Kejriwal की याचिका पर सुनवाई में समय लगने की संभावना है और इसलिए अदालत उन्हें अंतरिम जमानत देने पर जांच एजेंसी की दलीलें सुनने पर विचार कर रही है। इस पर एसवी राजू ने कहा, मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, जरा आप इसको समझ लीजिए कि वो Kejriwal को अंतरिम जमानत देने का विरोध करेंगे। इस पर बेंच ने कहा कि हम ये कह रहे हैं कि हम अंतरिम जमानत पर सुनवाई करेंगे, हम ये नहीं कह रहे कि अंतरिम जमानत देंगे। हम अंतरिम जमानत दे भी सकते हैं और नहीं भी। और सुप्रीम, अ, अदालत ने राजू से कहा कि 7 मई को अंतरिम जमानत की याचिका पर दलीलों के लिए वो तैयार होकर के आए और बेंच Kejriwal की याचिका पर सुनवाई कर रही है, जिसमें ED द्वारा उनकी गिरफ्तारी को चुनौती दी गई है। अगली दलील भी आप बड़े ध्यान से देखिएगा जरा।
ED की पैरवाई करते हुए एसजी एसवी राजू ने कहा कि हमारे पास गिरफ्तारी के लिए संबंधित सामग्री जो है वो मौजूद थी, लेकिन उसका खुलासा हम ट्रायल कोर्ट में करेंगे। दोस्तों, आप ध्यान दीजिए कि जो उनके पास मटेरियल है, जो सबूत है, उनका खुलासा ट्रायल में होगा। और एसवी राजू ने ये भी कहा कि जांच अधिकारी का ये विशेषाधिकार होता है कि आरोपी के खिलाफ उपलब्ध सामग्री पर गिरफ्तार किया जाए या नहीं। और राजू ने ये भी कहा कि सभी सामग्री का अभी खुलासा करने की ज़रूरत नहीं है। इस पर Supreme Court ने क्या कहा, मैंने इसको दोस्तों बिल्कुल गोला किया हुआ यहाँ पर। तो Supreme Court ने कहा कि हाँ, आप इस मामले में सही हो सकते हैं। गिरफ्तार करने वाले अधिकारी को अपने कब्जे में सामग्री, सामग्री से इनका यहाँ मतलब है जो भी इनके पास प्रूफ होते हैं उससे ये उस वो मतलब है इनका। तो इसका मतलब होगा कि पूरी सामग्री कब्जे में है ना, ना कि आंशिक सामग्री। तो वकील जो ED के हैं राजू, उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी सिर्फ जांच अधिकारी की राय नहीं है, बल्कि इसकी पुष्टि मजिस्ट्रेट ने भी की है, जिसे कोर्ट ने परखा है। इस मामले में एक पहलू ये भी है कि गिरफ्तारी से पहले Kejriwal ने अंतरिम राहत के लिए दिल्ली हाई कोर्ट का रुख किया था। और ये भी कहा कि Kejriwal ने अग्रिम जमानत याचिका नहीं दायर की। तो ये उनकी बातचीत थी। लेकिन अब एक और बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि Kejriwal की जो याचिका है उस पर सुनवाई पूरी हो चुकी है मंगलवार को। अब अगली जो सुनवाई है 7 मई को, यानी कि मंगलवार को 10:30 बजे शुरू होगी। यहाँ तक कानून के जानकारों का मानना है। इसी बीच ED के वकील ज़रूर अपनी बात रखेंगे और मजबूती से रखेंगे। जैसे कि अभी तक आम आदमी पार्टी को अब आरोपी नहीं बनाया गया है, तो कोशिश करेंगे कि आम आदमी पार्टी को आरोपी बनाया जाए। वहीं दूसरी ओर अंतरिम चार्जशीट भी तैयार है। और दोस्तों, ये जो चार्जशीट है ना, ये आम आदमी पार्टी प्लस Kejriwal, इनके लिए बहुत सारी मुश्किलें खड़ी करने वाली हैं। यूं समझ लीजिए कि Kejriwal के बाहर आने का जो खेल है, जो इस समय कोर्ट सोच रहा है कि उनको चुनाव के लिए जमानत दे दी जाए, ब्ला ब्ला, लेकिन ये पूरा खेल ED के पास जो चार्जशीट है जिसे वो पेश कर सकते हैं, हालांकि 15 तारीख तक का उनके पास समय है, लेकिन अगर उन्हें लगेगा तो उसको वो पहले भी कर सकते हैं। और उसमें kkavitha, और Kejriwal का भी नाम हो सकता है। अब ये जो दिल्ली शराब घोटाला है, इस मामले में ED ने जो चार्जशीट तैयार की हुई है वो उसे दाखिल करने वाले हैं। ये चार्जशीट सप्लीमेंट चार्जशीट है और इस बार इसमें arvind kejriwal, बीआरएस की नेता हैं kkavitha और आम आदमी पार्टी का नाम शामिल होने वाला है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो बार-बार मनीष सिसोदिया अपनी जमानत के लिए इधर-उधर घूम रहे हैं ना, उनका भी इसमें नाम है। प्लस इसमें संजय सिंह का भी नाम हो सकता है। तो चूंकि चार्जशीट को लेकर के ED के अधिकारियों ने खुद ही इस बात का खुलासा किया है कि इसमें कुछ और नाम जुड़ सकते हैं। गोवा से जिसे अरेस्ट किया था चरणजीत सिंह, उसका नाम भी इसमें हो सकता है। तो जो एक नियम होता है उसके अनुसार जैसे कि kkavitha की गिरफ्तारी जो है उनके 60 दिन पूरे होने से पहले ही ये चार्जशीट लगभग 15 मई से पहले कोर्ट में दाखिल हो सकती है। अब ये भी समझ लीजिए कि 60 दिन के अंदर एजेंसी को नई चार्जशीट दाखिल करनी है, ये प्रक्रिया का हिस्सा है। तो कुल मिलाकर के अब कोर्ट ये सोच रहा है कि अगर दलीलों में बात बन जाए तो क्या मतलब Kejriwal को जमानत दी जा सकती है, क्योंकि चुनाव चल रहे हैं। चुनाव की डेट्स वगैरह भी पूछी अ, Supreme Court के जो बेंच है उसने कि कब कब चुनाव हो रहे हैं, और कई सारी बातें, कई दलीलें चलती रहीं। तो Kejriwal एक्चुअली क्या है, बाहर आने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं और जो कानून के जानकार है ना, उनका ये कहना है कि जो Kejriwal की टीम है वो बहुत कमज़ोर है। अब कोर्ट ने ये कहा है कि आपने निचली अदालत में आ, क्यों नहीं जमानत की अर्जी लगाई, तो ये तो अब उन्हें पता होना चाहिए। जो कानून के मसले होते हैं वो कानून के जानकार ही समझते हैं। तो इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि जो Kejriwal की लीगल टीम है वो बहुत लचर है, कमज़ोर है। उनको जो भी राय दे रहा है वो राय ऐसी है कि ये केस गति नहीं पकड़ रहा। अब ये बात ED ने भी कही कि जैसा कि मैंने आपको दिखाया, मैं फिर से आपको दिखाती हूँ कि इनको जमानत के लिए अग्रिम जमानत इन्होंने दायर नहीं की है। एसवी राजू खुद ही कह रहे थे कि लास्ट लाइन में, तो इन्होंने जमानत की याचिका दायर नहीं की है। इससे इनकी प्रॉब्लम्स होंगी ना, इनकी प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी इससे। अगर ये थ्रू प्रॉपर चैनल नहीं चल रहे हैं, इनके जो वकील हैं वो अगर सही से इनको गाइड नहीं कर रहे हैं, तो ये मामला पूरा कमज़ोर हो जाएगा। और इसके बाद जो बाहर आने के रास्ते हैं वो बहुत कमज़ोर हो जाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें, इस पूरे केस में अब जो होगा वो चार्जशीट होगा और चार्जशीट में एक ऐसा खेल आप देखेंगे, हम आप आम भाषा में इसे खेल कहेंगे, लेकिन वो एक कानूनी पहलू है। उसकी एंट्री होने के साथ ही जो ये पिक्चर है, जो अभी तक कोर्ट से सोच रहा है कि इनको बाहर जाने दिया जाए या नहीं, आई I mean mean, इनको जमानत दी जाए या नहीं, वो सब चीज़ें बहुत उस समय ब्लर हो जाएंगी। और चार्जशीट, चार्जशीट में अगर Kejriwal का नाम आ गया, जो कि उन्होंने तैयारी कर रखी है, kkavitha का नाम, आम आदमी पार्टी का नाम। अच्छा, आम आदमी पार्टी का नाम कब से आप सुन रहे हैं? मतलब ये करीब पाँच महीने पहले कोर्ट ने, Supreme Court ने ये पूछा था कि आपने मनीष सिसोदिया को इतने दिन से डिटेन किया हुआ है, क्यों? उस समय तो Kejriwal की गिरफ्तारी भी नहीं हुई थी, लेकिन ED के वकील ने यही, ये जो मिस्टर राजू हैं, इन्होंने ये कहा था कि हमारे पास पूरे सबूत हैं, हम अंधेरे में तीर नहीं चला रहे हैं, हम इनको जमानत देने के लिए आपको नहीं कह सकते, क्योंकि जो सबूत है उनके पास वो ये कहते हैं कि इनको जमानत नहीं दी जानी चाहिए। और अगर मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं देने के लिए ED कह रहे हैं, तो फिर Kejriwal की जमानत जो वो चुनाव प्रचार के लिए कह रहे हैं, कैसे दे सकते हैं? अच्छा, सेम यही बात kkavitha ने भी कही है कि उनको चुनाव प्रचार के लिए जमानत दी जाए, लेकिन नहीं मिली। उधर ज़्यादा शोर नहीं होता इसलिए किसी को पता नहीं चलता है, लेकिन एक ही किस्सा है, एक ही घोटाला है, उसी में kkavitha अंदर है, उसी में Kejriwal अंदर है एंड उसी में मनीष सिसोदिया भी अंदर है। तो अगर मनीष सिसोदिया और kkavitha को जमानत नहीं मिल रही है, देखिए इनके लॉजिक सबके सेम है। मनीष सिसोदिया, उन्होंने भी कहा कि मुझे प्रचार करने के लिए जमानत चाहिए, नहीं मिली। kkavitha ने कहा कि उन्हें प्रचार करना है, जमानत चाहिए, नहीं मिली। उधर झारखंड में झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन, उन्होंने भी कहा कि चुनाव निकला जा रहा है, उन्हें चुनाव प्रचार करने के लिए जमानत चाहिए, लेकिन कोर्ट ने नहीं दी। लेकिन एक बात मैं आपको बता रही हूँ, उनको उनके चाचा के श्राद्ध के लिए एक दिन के लिए उनको जमानत दी गई है, लेकिन वो पुलिस की कस्टडी में रहेंगे और वो सब जो क्रियाक्रम है वो सब करके पुलिस की कस्टडी में उसके बाद वो वापस चले जाएंगे।
अब मनीष सिसोदिया, इनको थोड़ी सी राहत कोर्ट ने ये दी है कि ये वंस इन ए वीक, सप्ताह में एक दिन अपनी पत्नी को देखने के लिए जा सकेंगे, क्योंकि इनकी पत्नी जो है वो बहुत बीमार हैं, उनको एक ऐसी ऑटोइम्यून की प्रॉब्लम है जिसे कह सकते हैं कि जो लाइलाज है। उनको देखने के लिए एक दिन की राहत दी है। ये देखिए इंसानियत के नाते मनीष सिसोदिया के लिए बड़ी राहत है। लेकिन Kejriwal, जिसको ED ने कहा है कि ये किंग पिन है शराब घोटाले के, अब उनकी जमानत तो किसी भी लॉजिक के लिए उनको नहीं दी जा सकती। अब चूंकि ये बात आ रही है कि चुनाव है, वो कह रहे हैं कि चुनाव प्रचार के लिए जमानत दी जाए, तो अब आप ये बताइए कि चुनाव प्रचार के दौरान क्या इनकी सिक्योरिटी रहेगी इनके साथ? क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम के लिए इनको जमानत दी जानी है ना, तो दिस इज़ नॉट पॉसिबल कि इनके साथ हर समय पूरा दस्ता रहे पुलिस का, सिक्योरिटी रहे। और वैसे भी सिक्योरिटी रहेगी क्योंकि एक इंसान जो जमानत पर है तो उसकी भी तो सिक्योरिटी की, प्रोटेक्शन की पूरी ज़रूरत होती है ना। इनकी तो इंसुलिन तक जो है वो कोर्ट में चली गई थी, इनका डाइट चार्ट तक जो है कोर्ट में चला गया था। तो ये तो किसी भी बात को लेकर के शोर मचा सकते हैं। इसलिए गवर्नमेंट, कोर्ट प्लस जो भी जांच एजेंसियां हैं, इनको जो देख रही हैं इनके केस को, सभी को सबसे बड़ी चिंता तो ये है कि ये प्रोटेक्ट रहें, सुरक्षित रहें और स्वस्थ रहें। लेकिन इन्हीं के लोग इन सब बातों को घुमा फिरा करके कह रहे हैं। तो बात हो रही थी कि Supreme Court ने पहली बार ये संकेत दिया है कि इनको जमानत दी जाए या नहीं दी जाए चुनाव प्रचार के लिए। अब Kejriwal की अंतरिम जमानत का विरोध राजू ने कहा है कि वो ज़रूर करेंगे, और उन्होंने ये भी कहा है कि अंतरिम जमानत पर सुनवाई करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन अंतरिम जमानत देंगे, बेंच ने ये कहा है। और ये भी साथ में कहा है कि वो सुनवाई ज़रूर करेंगे इस मामले की कि उन्हें जमानत दी जाए या नहीं दी जाए, लेकिन वो जमानत दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते। इस पर ED ने कहा है कि वो इस जमानत का विरोध करेंगे। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि इस जमानत का विरोध केवल और केवल वो चार्जशीट करेगी जो आम आदमी पार्टी और Kejriwal को पूरी तरह से बर्बाद कर देगी। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। आजकल आप मेरे चैनल को subscribe नहीं कर रहे हैं, तो ये तो अच्छी बात नहीं है। अगर आप मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं, मेरे कंटेंट आपको अच्छे लग रहे हैं, तो आप इन पे टिप्पणी भी करिए, इसे सब्सक्राइब भी करिए, इसे शेयर भी कीजिए और चैनल देखते रहिए। अभी के लिए इतना ही दोस्तों। आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।